Hello friend, this is Gyan Singh, welcome to the Let's Support. तो आज हम लोग एक नए अपडेट के बारे में जानकारी लेंगे कि कौन सा नया अपडेट आ चुका है, यूपी यूपीएससी के यूपीएससी के थ्रू कौन सा रिक्रूटमेंट नया आ चुका है, उसके बारे में हम लोग जानकारी लेने चल रहे हैं। तो फिलहाल अभी samiksha adhikari, sahayak samiksha adhikari एआरओ का फॉर्म जो है नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। उसका फॉर्म ऑनलाइन कब से होगा, कब से नहीं, कब इसका लास्ट डेट रहेगा ऑनलाइन फॉर्म होने का, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कितना पैसे लग रहे हैं आपके क्या कहते हैं उसमें फॉर्म फिल करने में, उसको हम पूरा सा जानकारी दे लेने वाले हैं। और नोटिफिकेशन में आपका क्या आया है उस नोटिफिकेशन को भी हम देखने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू से अंत तक देखते हैं कि इसमें क्या होने वाला है आगे। तो चलिए फ़िलहाल शुरू करते हैं और हम लोग देखते हैं सारा एक डिटेल। और अगर आप खुद चेक करना चाहते हैं तो आप इसके Official Website पर जाके चेक कर सकते हैं और हम इसका वेबसाइट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो चलिए फ़िलहाल अभी चलते हैं। हम सारे फॉर्म को कहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ से भरना भरने का प्रयास करते हैं, सरकारी रिजल्ट से भरने का प्रयास करते हैं। आपको कैसे भरेंगे उसको भी हम लोग देखने वाले हैं। तो फाइनली चलते हैं, पहले हम लोग अपने रिक्रूटमेंट की तरफ देखते हैं। तो फाइनली हमारा पोस्ट का नेम क्या है, यूपी UPPSC Samiksha Adhikari, Sahayak Samiksha Adhikari RO ARO recruitment 2023, apply online for 411 post post यानी कि जो हमारा samiksha adhikari और sahayak samiksha adhikari का रिक्रूटमेंट होने वाला है वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म नोटिफिकेशन आ चुका है। और टोटल हमारे पास कितने पोस्ट होने वाले हैं, 411 पोस्ट होने वाले हैं। तो ये नोटिफिकेशन कब का है, अपडेट पोस्ट कब का, आ, सरकारी रिजल्ट पे कब पे पोस्ट किया गया है, आठ आठ अक्टूबर 2023 दस बज के सात ए एम पे, यानी सुबह साढ़े दस बज के सात ए एम पे पब्लिक किया गया है। तो फिलहाल अभी चलते हैं सारे डिटेल को, उसको हम लोग वन बाई वन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम पूरे इंपॉर्टेंट डेट्स को देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स आपके लिए क्या क्या है। Application begins nine ten two thousand twenty three, यानी कि जो है आपका नौ नवंबर नौ अक्टूबर 2023 से आपका क्या है एप्लीकेशन फॉर्म भराना शुरू हो जाएगा। और फिर नौ नौ नवंबर 2023 से तेईस को आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म भराना बंद हो जाएगा। यानी टोटल आपके पास एक महीने का टाइम है इस फॉर्म को भरने के लिए। तो फिलहाल आज है आपका नाइन तारीख, आज आपका नौ तारीख है, नौ तारीख है, लेकिन अभी लिंक एक्टिवेट हुआ नहीं है। नोटिफिकेशन में दिया है कि आज ही एक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ, क्या पता बारह बारह बजे के बाद एक्टिवेट हो जाए। और इसका ऑनलाइन फीस पेमेंट करने की डेट कब है, वही नौ तारीख, नौ नवंबर नौ नवंबर तक आपका लास्ट डेट रहेगा, आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। और एग्ज़ाम उसके एज पर एज शेड्यूल के हिसाब से आप एग्ज़ाम देने जाएंगे। आपको नोटिफिकेशन मैं दे देता रहूँगा बीच बीच में, क्या करना है कैसे करना है। और एडमिट कार्ड कब अवेलेबल होगा, वही आपके एग्ज़ाम से दस दिन पहले होता है, बारह दिन पहले होता है, या एक महीने पहले आपका क्या होता है एडमिट कार्ड आ जाता है। तो अब इसके फीस के फीस के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो आपका जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की फ़ीस कितनी है, एक सौ पच्चीस रुपये लगने वाले हैं। एस टी एस सी का पंचानवे रुपये लगने वाले हैं। फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट्स का पच्चीस रुपये लगने वाले हैं। आप इस पेमेंट को ऑनलाइन कर सकते हो या डेबिट कार्ड के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू, पे ऑफलाइन थ्रू, ई चलान के थ्रू कर भी सकते हो। तो यहाँ पे सारे हमारे पेमेंट मेथड लिखे लिखे रहे हुए हैं और कितना हमको कितना देना पड़ेगा। जैसे कि आप जनरल कैंडिडेट होंगे या ओबीसी कैंडिडेट होंगे या जनरल ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होंगे तो आपको एक सौ पच्चीस रुपये देने होंगे। एससी एसटी कैंडिडेट होंगे आपको पंचानवे रुपये देने होंगे, या यानी कि अगर आप फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट होंगे आपको पच्चीस ही रुपये देने होंगे। तो फिलहाल टोटल आ, आपके पास चार सौ ग्यारह सीटें हैं जिस पे आपको लड़ाई करनी है अगर सीट पानी है तो। फिर फिर अब आते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज लिमिट क्या है। Age limit as on one seven two thousand twenty three. Minimum age आपको इक्कीस होनी चाहिए, यानी आप इक्कीस साल के होने होने ही चाहिए। आप इक्कीस साल के, अगर आप इक्कीस साल के नहीं हो रहे हैं तो आप इस फॉर्म को नहीं अप्लाई कर सकेंगे। और मैक्सिमम एज क्या है आपका चालीस ईयर, यानी कि कोई भी फॉर्म भरना भरने जाए उसका एक मिनिमम और मैक्सिमम एज होता है। तो आपका मैक्सिमम एज चालीस साल है, चालीस साल से ऊपर कोई नहीं भर सकता और चालीस साल से कम और बीस इक्कीस साल तक के सभी लोग भर सकते हैं। तो age age relaxation extra age per age UPSC UP UPPSC review officer, assistant review officer examination rule 2020, यानी कुछ एज रिलैक्सेशन भी हो सकता है जो कि इसमें आपके रूल गाइडेंस में दिया रहेगा, उसके हिसाब से आपको एज रिलैक्सेशन मिल सकता है एक्स्ट्रा। तो अब आते हैं इसके टोटल वैकेंसी डिटेल पे आते हैं। चार सौ ग्यारह वैकेंसी है आपके पास। तो इसमें आपका पोस्ट नेम क्या है, review officer, assistant review officer, यानी samiksha adhikari, समीक्षा सहायक अधिकारी, ये हमारा पोस्ट का नाम हो गया। और चार सौ ग्यारह टोटल पोस्ट है हमारे पास। जो हमारा पोस्ट है samiksha adhikari और sahayak samiksha adhikari, इसका क्या है, चार सौ ग्यारह टोटल पोस्ट पोस्ट हैं। samiksha adhikari को हम लोग अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, रिव्यू ऑफिसर, और sahayak samiksha adhikari को क्या कहते हैं, assistant review officer. Review officer मतलब वही समीक्षा करने आना है, देख रेख करने वाला ऑफिसर। चार सौ ग्यारह पोस्ट हमारे पास हैं। और हमको ये इसके लिए कौन कौन एलिजिबल रहेगा, यानी UPPSC RO ARO के लिए कौन एलिजिबल रहेगा, जो बैचलर डिग्री किया होगा किसी भी स्ट्रीम से, किसी भी यूनिवर्सिटी से कोई भी क्या है बैचलर डिग्री किया हो, या तो more eligibility detail available soon, यानी कि आपको कुछ एलिजिबिलिटी डिटेल जो है हमारे मतलब ये सरकारी रिजल्ट पे अवेलेबल करा दिया जाएगा, या तो आप सीधा सीधी बात है, आप अगर बैचलर किए हैं, आपका बैचलर किसी भी यूनिवर्सिटी से हुआ है, या तो बीटेक या एमटेक या बीए समथिंग में किया हुआ है आपने बैचलर, तो आप इस इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं।
इस फॉर्म को भरेंगे कैसे, इसका लिंक देखिए अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है, इसका एक्टिवेट होगा तो यहाँ जरूर शो करने लगेगा। इसका लिंक एक्टिवेट नौ दस दो हज़ार तेईस यानी कि आज ही होने वाला है, लेकिन अभी हुआ नहीं है। तो चलिए इसके नोटिस डाउनलोड शॉर्ट नोटिस यानी कि इसका नोटिस हम लोग पढ़ लेते हैं। नोटिस में क्या दिया हुआ है, तो फिलहाल नोटिस में यही दिया है। देखिए, इस परीक्षा का विस्तृत विज्ञापन दिनांक नौ दस दो हज़ार तेईस से आयोजित आयोग की वेबसाइट दो, यानी कि जो आपका आयोग का वेबसाइट है H T T P S slash U P U P P S C dot U P N I C dot in पर आप जाके यहाँ से फॉर्म आप भर सकते हैं। इस फॉर्म का, इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, आप वहाँ से भी डायरेक्ट खोल सकते हैं। पर उपलब्ध रहेगा, जिसमें ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया, शुल्क जमा करने की प्रक्रिया, जांच प्रमाण पत्रों का फॉर्म का, यानी कि सारा डिटेल उस पर दिया रहेगा। और जो आपका एक एकल वन टाइम रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त करना अनिवार्य है, यानी कि आपको ओटीआर ज़रूर करवाना है। ओटीआर कैसे करेंगे अभी उसको हम आगे बता देंगे। आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवाना है, वो आपको बाद में भी आपको ज़रूरत पड़ सकती है। फिर अब अभ्यर्थी विस्तृत विज्ञापन देखने के लिए पश्चात एक अहम अहम होनी स्थिति स्थिति में ही आवेदन करें, यानी कि आप पूरा इस डिटेल को पढ़ लें तभी ही आप आवेदन कर करें। और इसका जो पीडीएफ है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप जाके करिए, या तो आप सीधा सरकारी रिजल्ट पे जाया करिए, वहां से आपको ये डाउनलोड मिल जाएगा। फिर रिक्त रिक्त रिक्तियों का विवरण आप उसको देख लीजिएगा। तो ये फ़िलहाल आपको ये क्या करना है, ये पढ़ लेना है। और आप अभी हमने आयु सीमा की बात की थी, एक जुलाई 2023 को 21 वर्ष की आयु आवश्यक है, यानी कि आप 21 वर्ष की आयु कंप्लीट किए रहे होंगे, ठीक। फिर ओटीआर ऑनलाइन आवेदन के ओटीआर आधारित ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की तिथि नौ दस दो हज़ार तेईस, यानी जो आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन है वो नौ दस दो हज़ार तेईस से शुरू हो जाएगा, यानी आज से ही शुरू हो जाएगा। ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा शुल्क बैंक में जमा कराने की अंतिम तिथि नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस, यानी नौ नवंबर दो हज़ार तेईस को आपका ऑनलाइन माध्यम से जो फीस जमा करवाने वाले हैं आपको नौ तारीख को ख़त्म, यानी बारह बजे ग्यारह बज के अट्ठावन उनसठ मिनट पे ख़त्म हो जाने वाला है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस, यानी नौ नवंबर दो हज़ार तेईस में आपका ख़त्म हो जाएगा। तो <clears throat> फिलहाल ये विज्ञापन है सात अक्टूबर 2023 का प्रयागराज से किया गया है। तो आशा करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ओटीआर हम लोग कैसे करेंगे, तो अब हम लोग शुरू से जान लेते हैं कि कैसे इस आ, इसको हम जाके ये पूरा डिटेल को कहाँ से इसको एक्सेस कर सकते हैं, या तो इसके Official Website से, या तो आप सरकारी रिजल्ट पे जाके देख सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग सिंपली अपने गूगल पे आएंगे, वहाँ पे लिखेंगे सरकारी रिजल्ट। यहाँ पे जैसे कि हम लोग क्या लिखेंगे, सरकारी रिजल्ट। सरकारी रिजल्ट आ गया लिख के, तो हम लोग सिंपली इसको क्या है खोल लेंगे। यहाँ पे लेटेस्ट जॉब सेक्शन में आएंगे। लेटेस्ट जॉब सेक्शन में आने के बाद देखिए ये लिखा है UPPSC R O A R O online form. यहाँ पे हम सीधा सिंपली क्लिक करेंगे तो खुल गया हमारा UPPSC Samiksha Adhikari, Sahayak Samiksha Adhikari R O A R O recruitment 2023 apply online for 411 post, यानी कि जो हमारा 411 पोस्ट वाला है खुल गया। तो फिलहाल इसमें देखिए आपका सारा डिटेल दिया हुआ रहेगा। डिटेल आप देख के आप लोग अप्लाई ऑनलाइन पे सिंपली आराम से क्लिक करके आप कर सकते हैं। अभी जो है कि लिंक हमारा क्या है क्रिएट जनरेट नहीं हो पाया है, जो कि नोटिफिकेशन तो आ गया लेकिन हो नहीं पाया है। और आपको डाउनलोड शॉर्ट नोटि नोटिफिकेशन, आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना होगा तो इस पर सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये नोटिफिकेशन खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। और अगर आपको क्या करना होगा, यूपी ओटीआर यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो बोला है उन्होंने मैंडेटरी किया है, अगर उसको आप उसके लॉगिन डैशबोर्ड पे जाना चाहते हैं तो आप सिंपली इस पर क्लिक करके क्या करते हैं कर कर सकते हैं, आप वहाँ पे जान जा सकते हैं। और यहाँ पे आप अपना क्या करते हैं ओटीआर नंबर डाल के आप अपना देख सकते हैं, ठीक। और अगर आपको ओटीआर नया रजिस्टर करना है तो फॉर यहाँ देखिए लिखा है for UPSC OTR registration, यहाँ पे आप UPSC ओटीआर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आपका क्या है ओटीआर का फॉर्म खुल जाएगा। आप यहाँ नीचे जाके अप्लाई ऑनलाइन, यहाँ पे पहले आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन करिएंगे, ठीक। तो यहाँ पे आपका रजिस्टर नाउ ओटीआर लिखा है ना, रजिस्टर नाउ, यहाँ रजिस्टर नाउ पे क्लिक करते ही आपका ये खोल देगा। तो जब वहाँ खुल जाएगा तो आप वहाँ जाके सिंपली आप अपना ओटीआर का रजिस्ट्रेशन, अगर यहाँ पे देखिए कई ऑप्शन दिया है, registration register need open OTR, already है OTR, change mobile and request, ये सब क्या है आपका बेसिक डिटेल दिया हुआ है। आप अगर नया ओटीआर चाहिए या तो आपके पास ऑलरेडी ओटीआर है तो आप यहाँ पे जाके क्लिक करके कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी ये यहाँ तक आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। फिर इसके Official Website पे अगर हम जाना चाहते हैं तो Official Website पे चले जाइए। ये हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है यूपीपीएससी का, तो ये हमारा Official Website है। यहाँ पे सारा हमारा नोटिफिकेशन, यहाँ पे देखिए कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है दिया हुआ है, यहाँ पे आप जाके रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। तो <clears throat> बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर जानकारी पसंद आई है थोड़ी सी भी तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरीके से जानकारी मिलती रहेगी। अगर अभी हम चेक करते रहेंगे, अगर ये अपडेट मतलब रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा तो हम फिर से अपडेट आपको दे दिया दे देंगे। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर पसंद आए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care.